जय Hind, welcome to Today Exam Classes. दोस्तों, इस वीडियो में हम constable, VDO mains, forest guard, Reet, lab assistant के अंतर्गत टॉप मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन पूछे जाने वाले जीके के संबंधित क्वेश्चन करेंगे दोस्तों। तो ध्यान से देखिएगा वीडियो को। अगर आप भी इन constable, VDO mains, forest guard, Reet तथा lab assistant competition act level की तैयारी कर रहे हैं तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा दोस्तों, क्योंकि आज के इस वीडियो में हम मोस्ट इंपोर्टेंट तथा करंट ही में बार बार ईयर में रिपीट होने वाले जीके के मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन लेके आए हैं दोस्तों। तो ध्यान से देखिएगा, लास्ट तक जरूर बने रहेगा दोस्तों। तो चलेगा आपके सामने पहला क्वेश्चन। बीकानेर के राजा राय सिंह को राजपूत आने का कारण करण किसने कहा है? मतलब बीकानेर के राजा राय सिंह को राजपूताने का करण किसे कहा है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए is correct. Munshi Devi Prasad ने बीकानेर के राजा राय सिंह को राजपूताने का करण कहा है। किसने कहा है? मुंशी देवी प्रसाद ने। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, जयपुर का निर्माण किस शासक ने करवाया है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी is correct. Jaipur का निर्माण है वो जय सिंह द्वितीय के शासक ने करवाया है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, निम्न पंक्ति किसके लिए प्रसिद्ध है? चुंडावत मांगे सेनानी, सर काट दियो सतरानी। तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number A is correct. Rajrani Sahal Kanwar ने चुंडावत मांगे सेनानी, सर काट दियो सतरानी के लिए प्रसिद्ध पंक्ति है। किसकी है? सहल कंवर की। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, गिरी सुमेल का युद्ध किस किसके बीच हुआ था? तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number A is correct. Giri Sumel का युद्ध है वो मालदेव व शेरशाह सूरी के बीच हुआ था। गिरी सुमेल का युद्ध है वो 1544 ईस्वी में पाली का युद्ध हुआ था। मतलब गिरी सुमेल है वो पाली के अंतर्गत आता है। कब हुआ था? 1544 ईस्वी में हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, संत नामदेव पेशे से थे। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए is correct. संत नामदेव हैं वो एक दर्जी पेशे से थे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, किस भक्तिकालीन संत ने पहली बार अपने उपदेश में हिंदी भाषा का प्रयोग किया है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी is correct. Ramanand भक्तिकालीन संत ने पहली बार अपने उपदेश में हिंदी भाषा का प्रयोग किया है।
नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, बीजक ग्रंथ में किसकी शिक्षाएं संकलित हैं? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी इसका है, बीजक ग्रंथ में कबीर दास जी की शिक्षाएं हैं वो संकलित हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, कश्मीर में श्रीनगर किसने बसाया था? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट, कश्मीर में श्रीनगर को अशोक ने बचाया था। मौर्य सम्राट अशोक ने कश्मीर में श्रीनगर तथा नेपाल में ललित पाटन नामक नगर की स्थापना की या इनको बसाया था। किसने? सम्राट अशोक ने। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, इंडिका का लेखक कौन था? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी इसका है, इंडिका नामक पुस्तक का लेखक है, उसका लेखक था मेगस्थनीज। कौन था? मेगस्थनीज। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, मौर्य वंश के ठीक बाद किस वंश ने शासन किया? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट, मौर्य वंश के ठीक बाद शुंग वंश ने शासन किया था। अगला क्वेश्चन आपके सामने, मौर्य वंश का प्रथम सम्राट कौन था? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए इसका है, मौर्य वंश का प्रथम सम्राट है वो चंद्रगुप्त था। अगला क्वेश्चन आपके सामने, महात्मा गांधी के चंपारण सत्याग्रह भारत के किस प्रांत में प्रारंभ किया? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी इसका है, महात्मा गांधी ने चंपारण सत्याग्रह है वो भारत के बिहार प्रांत से प्रारंभ किया था। अगला क्वेश्चन आपके सामने, जलियांवाला बाग में गोली चलाने का आदेश किसने दिया था? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट, जलियांवाला बाग में गोली चलाने का आदेश अंग्रेज अधिकारी आर ई एच डायर ने आदेश दिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, अमेरिका में भारतीय क्रांतिकारी गतिविधियों का नेता कौन था? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी इसका है, अमेरिका में भारतीय क्रांतिकारी गतिविधियों का नेता है वो लाला हरदयाल थे। कौन थे? लाला हरदयाल। नेक्स्ट क्वेश्चन करने से पहले आपको बता दें, अगर इन क्वेश्चनों का पीडीएफ चाहिए दोस्तों तो हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कीजिएगा, जिसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। चलेगा, राष्ट्रपति पद का चुनाव संचालित किया जाता है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी इसका है, राष्ट्रपति पद का चुनाव है वो निर्वाचन आयोग द्वारा संचालित किया जाता है। अगला क्वेश्चन आपके सामने, भारत में कार्यपालिका का अध्यक्ष कौन होता है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए इसका है, भारत में कार्यपालिका का अध्यक्ष है वो राष्ट्रपति होता है। अगला क्वेश्चन आपके सामने, भारत की तटरेखा की लंबाई कितनी है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए इसका है, भारत की तटरेखा की लंबाई है वो 6100 किलोमीटर है।
अगला क्वेश्चन आपके सामने, भारत में सबसे लंबी तटरेखा वाला राज्य कौन सा है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी इसका है, भारत में सबसे लंबी तटरेखा वाला राज्य है वो गुजरात राज्य है। अगला क्वेश्चन आपके सामने, भारत का कुल क्षेत्रफल कितना है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी इसका है, भारत का कुल क्षेत्रफल है वो बत्तीस लाख सत्तासी हजार दो सौ तिरसठ वर्ग किलोमीटर है। संपूर्ण भारत का क्षेत्रफल है वो विश्व के क्षेत्रफल का दो प्रतिशत क्षेत्रफल है। चलेगा नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, भारत का सबसे पश्चिमी बिंदु स्थित है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी इसका है, भारत का सबसे पश्चिमी बिंदु है वो गुजरात राज्य में स्थित है। भारत का सबसे पश्चिमी बिंदु है सर क्रिक है वो गुजरात में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, गारो खासी जनजातियां की पहाड़ियां स्थित है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी इसका है, गारो खासी जनजातियां हैं वो मेघालय में स्थित हैं। अगला क्वेश्चन आपके सामने, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने मंडल बांध परियोजना की नींव किस नदी पर बनाने के लिए रखी थी? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी इसका है, उत्तरी कोयल में नदी पर बनाने के लिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने मंडल बांध की परियोजना को रखी थी। कौन सी नदी पर? उत्तरी कोयल के नदी के किनारे पर। मीठे पानी की कल्पसर परियोजना अवस्थित है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए is correct. मीठे पानी की कल्पसर परियोजना है वो गुजरात राज्य में अवस्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, राष्ट्रीय मरु उद्यान की स्थापना कब की गई? तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number A is correct, 1981 में राष्ट्रीय मरु उद्यान की स्थापना की गई थी। तो इसका ऑप्शन कौन सा राइट हो जाएगा? Option number A is correct. इसी के साथ मोस्ट इंपोर्टेंट जीके के क्वेश्चन करने के लिए डेली हमारे साथ हमारे यूट्यूब चैनल पर बने रहे। वंदे मातरम।